उत्तराखंड की राजधानी देहरादून के प्रसिद्ध पलटन बाजार में हाल ही में एक शूज स्टोर में काम करने वाले एक युवक ने दून में ही पढ़ने वाली एक युवती के साथ अश्लीलता की। युवती ने आरोपी के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराई, जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया। इस घटना के विरोध में गुस्साए लोगों ने पलटन बाजार बंद कर दिया और जमकर हंगामा किया। विभिन्न संगठनों ने आरोपी की गिरफ्तारी की मांग को लेकर प्रदर्शन किया, जिसके बाद जिले के वरिष्ठ अधिकारियों ने मौके पर पहुंचकर स्थिति को शांत किया। मंगलवार को SSP Dehradun अजय सिंह के नेतृत्व में दून पुलिस ने पलटन बाजार में व्यापक सत्यापन अभियान चलाया। इस दौरान बाहरी राज्यों से आए हुए फड, ठेली और दुकानों के बाहर काम करने वाले लोगों का सत्यापन किया गया। सत्यापन अभियान में अब तक 50 संदिग्ध व्यक्तियों को हिरासत में लिया गया है और उनसे पुलिस लाइन में पूछताछ की जा रही है। पुलिस ने व्यापारियों से अनुरोध किया है कि वे इस अभियान में सहयोग प्रदान करें। पुलिस की इस कार्रवाई से बाजार में हड़कंप मचा हुआ है। ssp ajay singh ने स्वयं इस सत्यापन अभियान की कमान संभाली है और कहा कि कानून का उल्लंघन करने वालों को किसी भी हालत में बख्शा नहीं जाएगा।